पीनि struggled बात करेंगे ज़ो भागता क्यों बात है जब इसके सजवी करेंगे लुक Are दंश के वैड़ी करेंगे चाहिए बच्छे को सब्सक्राइब नहीं इस्ट ना क्लाइक है लुट है सब्सक्राइब करें चाहिए वो किसी टीचर से डर गया हो वो चीजों को सौट आउट करके फिर उसको कंटीनु कर रहेगा मैं एक चीज मैं बस एड कर देता हूं कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे जो होता है नहीं आपका अच्छा कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे जो होते हैं तो दोस्त वगएरा सब आते हैं कभी-कभी टाइमिंग में थोड़ा सा डिफर्ट चाइम हो जाता है तो कुछ दोस्त करने लगते हैं कि आज इस पूल को ड्रॉप करेंगे हम लोग तो ऐसा भी होता है इस कंडिशन म फिर अपने घर चले जाते हैं टाइमिंग से ऐसा भी होता है सर तो इस सिच्वेशन में हम उन सभी को समझा भी सकते हैं कि नेक्ष्ट आता है तो और यह सर प्रस्नली आप प्रस्नल सिंग से लेना चाहते हैं तो आपके पूसी को आप देखें कि आप तीस बचों को पढ़ इसके घर जाके समझ सकते हैं कि वच्चे को क्या प्राबलम में है ऐसा भी हो सकता है ऐसा कर सकते हैं सब्सक्राइब करता होना चाहिए उसका गुट कॉमनिकेशन इसकिल होनी चाहिए उसमें कंप्यूटर का ग्यान होना चाहिए और शर परजेंट नहीं जाए उसे सॉप्वेयर का ग्यान होना चाहिए लाइवरी में कॉपीराइट का भी उसे नॉलेज होना चाहिए आपडेट करना आना चाहिए सब्सक्राइब आपने बिश्ट दिया है ठीक है आप बीश में क्यों कर रहे हैं कि ऐसा नहीं बेश्ट आप दे रही है कि अधि कि अधि कि अधि कि खिर से पूछे आवाज नहीं आ रखा अलंकार के कितने भेद हैं अर्था आलंकार के बेद आप मंतलब दिन नहीं सकती बहुत सारे विद कि अब आप अवर आप अवर्द एक चोई नाम लेकि पूछें तो मैं साथ बता सकती हूं मैं जैसे एक्जाम इंटर्विवर का ये क्वेशन हो तो क्या बता हैं बताए लिए कि सब अरूपा कुछ प्रिक्षा, ब्रांतिमान, यह बता हैं या फिर उवो सकता है कि कुछ इसकर वो हो नंबर हो मुझे यार नहीं है तर फीजिकल वाले सर से पिरा एक कोश्टन है हां जी मैं जी जी अलो जी मैं से बनो दरपन क्या है क्योंकि आप एक फीजिकल टीचर है तो इस पर पूसरे यह बच्चों को किस तरह मदद करेगी मैं जी मनुदरपन मैं मनुदरपन कोविड के दोड़ान चलाए गया था जो बच्चे उस टाइम स्कूल से दूर हो गया थे उनका जो मेंटल है ता उसको ध्यान में रखने के लिए मनुदरपन चलाए गया था इस इस अलका मैं मेरा सवाल था अर्था लंकार के डेफिनेट मतलब मैं भी निसी तो उसका संख्या नहीं पता है मुझे एक्जेक्टली इसलिए आप से पूछ नहीं है तो अलग-अलग किताबे पढ़िए तो अलग-अलग में जैसे संख्या कहीं नहीं पर्टिकुलर नहीं दिया हुगा हां अर्था लंकार बाकी में अगर होगा तो इसको देख क्या आपको बताऊंगी मुझे भी इग्जेक्ट नंबर इस पता नहीं अज विजय में की कमी हम लुग लास में ख़ल रही है मैं अस्थाइब हाओ कितने हैं नो यह जो का का ली नी यू के ल है मैं अस्थाइब हाओ किसे नो है याई ग्यारा नो नो है इसे नो है नो है ओके मैं आप ऐसा करियेगा ना किसी आथेंटिक बूफ में देख ली चीए और वहां जितनी संखिया कर लिजेगा ताकि उस बुक का प्रिफरेंस दे सके जो कि अलग अलग किता जैसे आप बास देव नंदा नगरवाल की बुक देख लीजिए वहां कितना दिया हुआ है वही आप बताईएगा सब्सक्राइब कर रहा हूं इसलिए कि यह कुश्चन आप इंट्रिव्यू में पूछा जाएगा नाइटीन पर्सेंट चांसे जाएगा सार मैं अपचार कि आप दिस्टालिएड दता है और जो अनपंच्रिक उड्स अरन उसका कोई बाउंड़ेशन होता है ना उसका कोई ब highway कर देवस होता है वह हम चलते फिरते कहीं किसी एक्स्पीडेंस ले लेते हैं वह भी अनुपचारिक सिख्षा कहीं अंतरगता है कि लिए आप लाइबरेरी के लिए जा रही है कि लिए आप से भी एक्वेश्चन किया जाएगा आप अपने एकॉर्डिंग बताइए इसका अं जाती है और अनुपचारिक सिख्षा वह बाहर ईसे आइसली बोल सकते हैं कि जो सिक्षा पत्रिकाओं निूसपेपर या बाहर बाहरी जो चीजें उनसे ली जाती है उन्पचारिक सिक्षा haji तर निरॉपचारिक शिक्षा किसे करते हैं तो निरॉपचारिक शिक्षा है जैसे कि इगनू हो गया या फिर राजी तंडन है तो जो करते हैं कोर्स वो सब निरॉपचारिक कि अंतर ते तांक यु मैं थेंकिए तेफिए कर से जो जो फिर या पिर एगनू है ओपिन ओपन इन्वर्स सद्रेस्ट एम को सकते हैं तो वह तो निरॉपचारिक शिक्षा का बेस्टेश्ट घ्जाम फिर है तेकि निकिटान के चैना है ये जया कर दो कहां से चालू हुआ था और भारत में इसका मतलब कौन थी हम देखिए आप भारत के पूछ रहे हैं सर भारत में बीच्वर से चालू कि और भारत में कौन कि था यह पूछ रहे हैं सबसे पहले आपके कुलकत्ता में और कुलकत्ता में एक पाइब्लिक लाइब्रेरी का नाम दिया गया इसको सब्सक्राइब करें और कुलकत्ता में इसका सुवारम दिया बनाया ठीक है फिर क्या हुए सर कि 1844 में इसे मेट का भौन में अस्थांत्रित कर दिया गया गया अठारा सो उनसट में इसे प्रवंधी बाग इसका जो प्रवंधन का बाग दोर है सर जो अब इसका देख रेक करेगा वो कुलकत्ता का जो है सर आपका नगरपालिका है वो शुरू कर दिया अठारा सो उनसट में प्रवंधन का बाग दोर उसको नगरपालिका को दे दिया गया सर 1898 में धन की कमी से इस लाइबरेरी को यह नौबत आ गई कि बंद होने लगी बंद बंद समझ में आया कि अब यह क्या लाइबरेरी बंद होने वाली है फिर 1899 में इसे लाट करजन ने इसकी दैनिया इस्तिति को देखते हुए इसका बाग दोर अपने हाथों में ले लिया फिर इसका उन्होंने नाम बदलकर इंपर इंपरियर लाइबरेरी के रूप में कर दिया तो यह बहुत सारा उधार हो सकता है और आप पड़ भी सकते हैं एक बार इसको पर पढ़ना सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कहां से चालू हुआ और भारत में इसके जनक कौन थे हम यह कोशन किये थे सब्सक्राइब नहीं इसार रंगनाथन से पहले भी साइस चीवी रमन जी थे ऐसा कुछ कहा जाता है सर मुझे पता नहीं आप बता सकते हैं तो बताई यह सवाल है भारत के सारुजिनिक अंदोलन के वस्तुकार कोल्ड है अब नहीं पता है इसके आंसर मुझे पता नहीं आप रिकॉल कर रहे हैं तो ब्यतर हो गया है आया की वें काटा कर अब अब परदेश अंदोलन के भी आंदोलन के बीन अंदोलन प्रदेश में ना मैं थेंकिया थे अंद परदेश में उनी सो बहुत तर्म इसेवंटी टूमे ना मैं थेंकियों यह क्वेशन का यह तरह के बीडिए कहां पर खोला गया था फस्के बेला किंद्री विचान था तरह को लगया था जो अनिबडी नहीं पता है मैं माप बताई पहले यह एक सेंटर स्कूल की नाम से थी तो उन को किया गया था तो पहला किया गया था जे इसलिए पहला केंद्री विद्धाले का कोई पर्टिकुल नामी नहीं दिया गया कहीं लिए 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 किसको फिर से कोशन कीजिएगा एसर केस्वन को पहले पुछते काले के जी जी पर्थम लाइबरियं थे उनको एक पादमिश्री कम मिला था उन्हाइश्व साथ में नोबल पुरुषकार किन को मिला नोबल पुरुषकार वो तो बाहर का को थे ना लाइबरेरियन इंडिया से बाहर के इंडिया वाले को तो नहीं था नाम बता दीजिए विहार की तीन प्राचेन लाइबरेरी का नाम बताएए नालंदा विश्विद्याला लाइबरेरी फिरा करेंगे क्लास में चोडी करता है तो सबसे पहले तो आप चोडी करने लोगा की तो वह से तंग है या उसके महनों धसा ठीक नहीं है उसका आदत पड़ चुकी है चोरी करने की कोई ना कोई से करो छोड़ करो ठीक है कभी-कभी होता है बाला वाश्ता में बच्चों को लगभ पढ़ जाती है किसी का पेंसिल चुरा लेना किसी का कटर चुरा लेना ऐसा लग पड़ जाती है मैं तो उसके बार में जानेंगे अगर कर बच्चा क्यों कर रहा है उसको फिर समझाएंगे और आप एक पीचर आपे बेश्ट समझा सकती है और अगर ऐसी बार थे तो फिर आप बच्चे को समझाएं कि सब के पास जो चीजे है सब पैंसिल लिखे आपकी पैंसिल देखने में अलग है उनकी पैंसिल देखने में अलग है इस तरह से बच्चों को थोड़ा सा आप मतलब समझा के मोट कर सकते हैं कोई पर्टिकुलर बच्चे के लिए नहीं करने के क्या नुकसान है आप उस बच्चे से मत कहिए डायरेक्ट लेकिन उसको सुनाइए और समझा दीजे पहले सुनाइए पूरी क्लास को तो उसको भी लगेगा कि हान नहीं करनी चाहिए चोड़ी आप कुछ इस तरह से बच्चे को मनोबल गिए जाता है तो इसलिए उसको एक आंत में लेके अकेले में बात करें कि वह ऐसा क्यों कर रहा है अगर वो कर रहा है उसको अलट करें उसको जैसे कि मैं मैं का कि उसको प्रानी स्टोरी बता सकते हैं कि ऐसा करने से हो सकता है तो वह सारी ची इसमें पैरेंट्स को भी चाहिए कि बच्चा अगर घर पर कोई चीज ला रहा है तो वो पाया कहां से आप पूछी जैसे मेरा बच्चा भी बहुत छोटा मैं अपना अनुवो सेर करती हूं एक दिन पैंसल एरेजर लेका है मैंने का इसको कल वापस करके आना ही जिसकी पैंस मैंडम अगर एक कोई बच्ची है जो सीनियर स्टुडेंट्स है वो चोड़े बच्चों की रैगिंग कर रहे हैं वो बच्चा इतना जाड़ा तोट्चोर हो गया है मैंट भी वो स्कूल आना छोड़ उसने स्कूल आना छोड़ दिया उसके पैरेंट्स आपको ब्लेम कर र कर रहे हैं कुछ परिशान कर रहे हैं तो उसके आगे कि लाइब बच्चा फ्यूचर उसका क्या रहेगा आप उनको मैंटली जाता है वो करके सब्जागे तो वो नहीं मालेंगे पहले तुम मालें चोटे बच्चे सा समझेंगे ना मैं जसमें स्कूब ना छोड़ दिये इपाट्ज आज परिशान करता था उसको बैटने नहीं देता है लिग परिशान करता है अपर सद्वित आ सटीक मैं कि अन्य कर नेकर नहीं का यि ए विलाया उसको बहुत अच्ष hijo अकेले में सब्सक्राक्रीफ अच्छ पमढ़ेया कि सेंगें सब्सक्राइब है। उसमें यह हो सकता है कि जो बच्चा नहीं आ रहा है उसको इसकूल में बुलाया जाएगा उसकी काउंसलिंग की जाएगी और उसके मन से इस डर को निकाला जाएगा कि आगे से तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं होगा हमने चीजों को सलाउट कर दिया है जो बच्चे उसको परेशान कर रहे थे उन दोनों को आमने सामने बिठा के भी बात करवाईगी कि पेटी के साथ हुआ था को उसके टीचर ने उसको डाट दिया उसको बुखार हो गया दर के मारे दो तिन दिन वो इसकूल नहीं गई फिर वहां से फोन आया फिर हम लो सारी बात बताए फिर इसको बुलाकर उसकी काउंसलेंग की गई तो फिर नेक्स डेय जाने के लिए राजी हो गई थी हाल ही में एक लाइब्रेरियन को पादमसरी मिला वो कौन थे बताएं सब्सक्राइब मिला था इधार इस बार सकल दस निन पहले मिला है अच्छा अभी अभ पता है जी बताएं कौन कौन पता नहीं है हम तो आपसे पूछे ठीक है मैं आपके आंसर दे दूंगा सर थोड़ा सा मुझे मैं अभी नोबिल नहीं पढ़ा हूं कल भी का सर बोले ते कि आप पैसा कर लिए कि नोबिल पढ़ लिए मैं उसके बारे में फड़ा डाता बेस में यूज्टा जाता है की सरटा होगा मंगे तो उसको यह हुर लगेगा क composition का जाता है जो आपके बनिउली का कृती होता है में कि आपके कोड़िंग नहीं कोड़िंग सीखना हूं जानना चाहिए श्क्राइब कर रहा ता उसके अंतरगत मैं कि अधर से आंसर आ गया जो आप में होता है वह वह बोला कि यह नहीं होता है आंसर कुछ और था जो कोसिक बता रहे हैं वह वेश्ट है बताएं डिस्लेक्सिया के बारे में आप क्या जानते हैं कोई बच्चा डिस्लेक्सिया से जूजरा है तो आप उसको कैसे बाहर निका लेंगी डिस्लेक्सिया में होता है कि बच्चों को पढ़ने में कठिना ही होती है उसके जिसे वह बोलने में असमर्त महसूस करता है तो उ उसको अभ्यास के द्वारा ही सुधार किया दा सकता है यह आप बेश्चुधारन मैं कहूंगा आप एक बेश्चुधारन का मतलब दैनिक जीवन से रिलेटेट करके बोलें इसलिए यह कोई इसको इतना हाई नहीं लेना चाहिए लिए यह को इतना हाई नहीं लेना चाहिए अगर बच्ची के अंदर है उसको समझाओ कि बेटो तुमको कोई बीमारी नहीं है यह common बात है और इसको सुधारा भी जा सकता है प्रक्टिस के दौरा शिर्फ और शिरफ इसका इसका इलाज यह ही है कि आप बार बार प्रक्टिस करें पर जितनी आप प्रक्टिस करेंगा उतना गल्डी सुदर जाएगा जैसे कि आपक्रम लोग साथ-सा में गड़बा कर देती हैं और दादा में गलग कर दे आणा या अना या ये होती है और हम लोग तीनों को एककी सुर्म में बोलती है तो ये चीज ना उसको बता सकते हैं तो ये एक ऐसे से लोग भी बड़े- कर सकते जैसे कि जब्रहुनों दो उसको एक्सकी ज़िए करें तो चीजों को समझ सकेगा कि हां इससरों डॉन्व में ने कर ईतरре है में यह होता है यह फिर जैसे जैसे कावी में रस की परवास से यह होती है जिससे आपको इस्थाइब आपके अंदर है को जागर्थ हो जाए समझ लिजे कि वहां रस है रस आपके दोलों में मिलता है वही तो मैं बता रिसे आप नाटक है उसको द्रिश सिकाब यह बोला जाता है जब हम नाटक को देखते हमको एक अनुभूती होती है हमारे वह भी मानलेजे वहां से भी रसास्वादन होता है तो सिर्फ काव्य में आप नहीं बोल सकती कि रस मिलता है आपको नाटक में मिलेगा उपन्यास भी पढ़ते है ताप आनंदित होते हैं तो सभी पिधाओं में कि आकाम होता है और और प्राइमरी अस्तर के बचों पढ़ा रही है और आप से स्रिंगार रस की परिझा की वहांसा बताईए तो स्रिंगार का प्रिभासा का वेश्च वृवासथान हैं आप ऐसे दिनself अ पराइमरी में पहले बात दो रह सब्सक्राइब अगर लिए तो बता सकते हैं इस तरह से तुम्हें दूस्तों से मिलती हो इसके बैठे़ जिए ऊब अधुरू से दूस्टों से बधा जाता है तो उसको कहते हैं भी उग्राइब बहुत अच्छा बेश्ट को सिक्षान है लाइबरी नेटवर्क किसे कहेंगे लाइबरी नेटवर्क यह परकार का नेटवर्क हैं जिसमें बहुत सारी लाइबरी एक साथ से जुड़ी हो और मतलब एक दूसरे से डाटा एक दूसरे से सहर करें हो और अपनी डाटा डाटा बेस को अपडेट करते हूं मैं मुझे तो यहीं लग रहा है आप बता दे कुछ इसको इसको मुडिफा होने चाहिए है अभी इसका वह नहीं किया गया प्रतिपादन नहीं किया गया बटा बताईए कि लाइबरेरी नेटवर्क में बताया जा रहा है कि आने वाले समय में 1000 कंप्यूटर को एक साथ जोड़ा जाएगा और वह एक राउटर से जुड़े होंगे ना कि केबल से जैसे आप DTS देखते हैं किनेक्टिवीटी आपकी DTS से होती है उसी प्रकार एक राउटर लगा कि सेट्प्लाइट से डाटा सेयर किया जाएगा ताकि आधर लाइबरेरी में वह बुक उपस्तित है आपकी लाइबरेरी में वह बुक नहीं है जैसे माल लेजिए हमको एक स सब्सक्राइब से उसे यूज कर सकते हैं इसलिए लाइबरेरी नेटवर्क का प्रतिपादन किया रहा है जल्दी से जल्दी ऐसा कारी किया जाएगा कि बहुत बड़ा लाइबरेरी हब बना दिया जाएगा ताकि आपकि किसी को किताबें जो फिजिकली पढ़नी पड़ती हैं तो उनको इसकैन करके और लाइबरेरी के रूप में रखा जा रहा है ताकि वह चीज़े लॉस नहों तो उसको पढ़ने में आसानी होगी और सब्सक्राइब रहे ते वह सच में एक नेटवर्क है सब्सक्राइब अश्शिया कीमे फ्सकतर है नहीं हुआ और सबस्क्राइब को चप्रोडबं क्योंकि हमारे यूप ஊ सूरी अनूरी में थी पहले शुतर για नहीं हुए सबसे पहले तो आपको यह जणना होगा कि लाइन के बारे में इनर लाइन होती है जैसे कि चार लाइने होंगी मैं मैं बिस्तारिक दूरुप से नहीं बता पाऊंगा मैं ज्यादे तर उसका अधियान नहीं किया हूं मैं चार लाइन होती है जिसमें तरीके से बता दूंगा निक्ष्ट क्लास में मैं आपको प्लीज स्रॉप बहुत अच्छा लगा सब्सक्राइब मगर आपको पता है भी हमारी फेवर्टी स्टुन कुछ लेकर रही है आप लोगों के लिए तो हमारा फर्ज वनते उसको बहु कर दो कि अच्छा लेकर लिए तो हमारा फिर्टी घाना लुकोंगी मैं देसबक्ति गीत गाने चारू मैं स्वाधिन ताकि प्रपर सारे निकल पडें जिन के लवगों के तेज से घर घर धिपक जले पंडे कुच्छू मफासी है रख दायर को मात थी खेल थी फिरंगियों के देर समय जी सीब था मेरे लिया स्वाधिन ताकि निकला पडें प्रिसे सारी पड़ें स्वाधिन ताकि परें जिन के लवगों के तेज से घर घर पक जलें गांधी के आदी के सुभास चल परी फिरंगियों के नरम गरंगे पंगे रंगे पसे जए कर दो कर दो